This is lecture one of ratio and proportion, complete basic से पढ़ने वाले हैं। चलिए, परसेंटेज जैसे देखा था ना उसी तरीके से सबसे पहली बात यार यहां पर करते हैं, क्या ratio and proportion से सबसे पहले बेसिक, क्या हमें देखने की जरूरत है कि ratio and proportion से कितने सवाल आते हैं? कोई जरूरत नहीं है हमें देखने की ratio proportion से कितने सवाल आते हैं। चाहे ratio proportion से आपको प्री में एक ओनली ratio proportion से आपको एक सवाल ना दिखे, लेकिन ratio and proportion का अनुपात एवं समानुपात का यूज होगा कई सारे चैप्टर्स में, चाहे अर्थमेटिक का कोई भी चैप्टर क्यों ना हो, प्रॉफिट एंड लॉस ही कह लो, चलो प्रॉफिट एंड लॉस कह लो, सीपी और एसपी का ratio बोलता है या नहीं बोलता है? बोलता है ना। तो ratio की हमें ढंग से अच्छे से बेसिक को समझ लेना है, क्योंकि वो हर एक चैप्टर में यूज होने वाला है। इवन ज्योमेट्री में भी आपने देखा होगा, इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का जो ratio है वो दो अनुपात तीन है, हाँ या ना? बस इस छोटे से जो कैसे दो तीन ratio को एक साथ ज्वाइन करते हैं वो चीज को समझना आवश्यक है, ठीक है, वो ये समझना आवश्यक है, that's all. अब कोई कमेंट में बातचीत नहीं होगी यार, सब बात एंड में होंगी। तो ratio का एक ओवरव्यू हमने क्या लिया कि भाई इससे भले सवाल कितने भी आए ना आए, हमें इस चैप्टर को ढंग से समझते हुए पढ़ना है। क्वेश्चंस पर बहुत ज्यादा फोकस नहीं करना, इसके कंसेप्ट पर फोकस करना है। परसेंटेज, ratio, मिक्सचर एलिगेशन पूरे अर्थमेटिक का बेस है, जड़ है। इसे इसे वीक छोड़ दिया तो काम नहीं चलेगा। देखिए ratio होता क्या है, अगर बहुत आसान भाषा में मैं कहूं तो ये और कुछ नहीं, ये एक फ्रैक्शन होती है, ये भिन्न होता है। ratio क्या है? भिन्न है, फ्रैक्शन है। अच्छा, ratio की कोई यूनिट होती है क्या? भाई फ्रैक्शन मैंने कह दिया टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री मतलब तीन में से दो, तीन में से दो, परसेंटेज में भी ये पढ़ा था। तो इसकी कोई यूनिट नहीं होती। अगर मैं कहूं कि भाई एक क्लास में चौदह,
अगर आपको ये सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो आगे जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कई सारे स्टूडेंट से जानना चाह रहे हैं कि मैं अभी प्रेजेंटली कहाँ पढ़ा रहा हूँ या मेरे लाइव और लेटेस्ट बैच कहाँ पर चल रहे हैं, तो मैं प्रेजेंटली adda247 पर पढ़ा रहा हूँ, जहाँ पर अभी जो बैच चल रहा है that is inspector batch 1.0। ये किन एग्जाम्स पर फोकस कर रहा होगा? ये एसएससी के सभी एग्जाम्स पर फोकस करेगा, क्योंकि आप ये बात जानते हैं कि सबका सिलेबस अप्रोक्सीमेटली सेम है। इवन आप इस बैच से जो है स्टेट एग्जाम्स को भी कवर कर सकते हैं। अब अगर आप इस सेशन को 6 से 7 महीने बाद देख रहे होंगे तो यहाँ पर इंस्पेक्टर बैच 2.0 स्टार्ट हो चुका होगा। जो भी लेटेस्ट बैच इस टाइम पर या उस टाइम पर चल रहा होगा उसका जो लिंक है आपको वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अर्थमेटिक एडवांस हम पढ़ा रहे होंगे। एट प्रेजेंट प्राइस इसका ये है, आगे आने वाले फ्यूचर में हो सकता है इसका प्राइस कुछ अलग हो, लेकिन मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए जो कोड रहेगा वो यही रहेगा। इस बैच की अगर मैं हाईलाइट्स की बात करूं जो कहीं पर भी नहीं आपको मिलेगा, that is mentorship.
या गाइडेंस। कई बार क्या होता है, आप तैयारी कर रहे होते हैं तो होता है ना यार तैयारी ढंग से नहीं चल रही, किसी वजह से टेंशन में है, डिप्रेस्ड है या लो फील कर रहे हैं, उस वक्त आप चाहते हैं कि किसी उस बंदे से गाइडेंस ले पाएं जो खुद या तो सिलेक्टेड है या जिसने अच्छा स्कोर किया हो। तो इस बैच में आप वो गाइडेंस मेरे से ले पाएंगे और ये टू वे कम्युनिकेशन होगा, यानी यहाँ पर इस ऐप पर जो सेटअप है वो जूम मीटिंग से मिलता जुलता, यानी हम लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं, वो टू वे कम्युनिकेशन होगा। साथ ही साथ जो टॉपर्स माइंडसेट है, जो कि एक टू आवर्स का ऐसा सेशन है जो आपकी तैयारी में लगने वाले समय को पाँच से छह महीने बचा सकता है, वो इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अगर आपको नहीं पता है कि यार टॉपर्स माइंडसेट क्या है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार देख लेना।
लड़के हैं, दूसरी क्लास में 20 लड़के हैं, एक क्लास में 14 लड़के हैं, दूसरी क्लास में 20 लड़के हैं, तो हम लड़कों का ratio बता सकते हैं काटा पीटी करके, ठीक है। इसी तरीके से किसी के पास इतनी टॉफियां, किसी के पास इतनी टॉफियां, ratio बता सकते हैं। तो जो ratio हम बताते हैं ना, वो सेम यूनिट के बीच में बताते हैं। बात समझ रहे हैं? अगर मैं कहूं कि मेरे पास 5 तो एप्पल हैं, बोले तो सेब है, है और 20 मेरे पास ऑरेंजेस हैं, तो एप्पल अपॉन ऑरेंजेस मैं नहीं कर सकता। आप कहोगे नहीं सर हम तो बता सकते हैं ना कि वन ratio फोर है, ये वन ratio मैं फोर आपसे पूछूं ये क्या है, तो ये है नंबर ऑफ एप्पल्स और नंबर ऑफ ऑरेंजेस का ratio, मतलब उनकी संख्या का ratio. तो संख्या की तो कोई यूनिट है ही नहीं, है ना, ये एप्पल और ऑरेंजेस की संख्या का ratio है, तो संख्या की यूनिट सेम होती है, तो वन ratio फोर आ गया। बहुत बेसिक है, है ना, और कुछ नहीं है। अब देखो हम यहां पर देख रहे थे ratio कैसे डिनोट करते हैं, तो ratio को ऐसे दर्शाते हैं, या ये कह लो कि डिवाइड, एक ही बात है। अगर मैं कहूं ए ratio बी बराबर है टू ratio थ्री, इसका मतलब हो गया कि इसका मतलब A by B is equal to two by three. Ratio का मतलब डिवाइड है, ratio का मतलब डिवाइड है, समानुपात, देख रहे हैं समानुपात, यानी का मतलब समान हो अनुपात, समान अनुपात। तो proportion को कैसे डिनोट करते हैं, तो proportion को समानुपात को चार बिंदुओं से डिनोट करते हैं, और इसी को हम कहते हैं इक्वल टू। इसी को हम क्या कहते हैं, इक्वल टू। देखिए यहां पर ए ratio बी, यानी इसी चीज को हम लिख सकते हैं कि यार A ratio B is proportional to, इसका अनुपात समान है किसके अनुपात के, इसके अनुपात के। बात क्लियर है मेरे भाई सभी को? सभी को क्लियर है भाई? साउंड थ्री डी में कैसे आ सकती है? रिवॉर्ड वाला क्वेश्चन कल होगा, ठीक है। हाँ अरुण, उसको, उसको बहुत जल्दी अपडेट कर देंगे, बट कंसेप्ट सारे वही हैं, वो थोड़ी सी ओल्ड वीडियोस हो गए, उन्हें थोड़ा अपडेट करना है, दो चार सवाल उसमें ऐड करने, बट उससे कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। हाँ जसवंत, बस वो दो तीन दिन का मुझे टाइम दे दो, उसको कर देंगे, ठीक। चलिए, इतनी बात क्लियर है, नोट करते जाइएगा साथ में। आप जैसे ही मैं आपसे पूछता चलूं जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं कि भाई डन है तो डन का मतलब डी, रिपीट करना होगा कहीं पर तो आर, जब भी फालतू इधर उधर का बात पूछ रहे हैं वो बाद में एंड में जाके, अब बिल्कुल बातचीत नहीं करनी है बीच में, केवल पढ़ाई की बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर, मतलब शुरू करते हैं सवालों की प्रक्रिया को। चलिए, सो द फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, टाइप वन डालेंगे बेसिक्स। क्लास के बाद पीडीएफ आपको टेलीग्राम के चैनल पर मिल जाएगी, सवाल जरूर नोट करेंगे, नोट्स जरूर बनाएंगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पीडीएफ आपको क्लास के बाद दे दी जाएगी। चलिए बताइए, कोई भी गलती ना करे, बिल्कुल बिल्कुल जीरो लेवल से चल रहे हैं। अरुण, सर्ड्स एंड इंडिसेस का बाकी वाला जो पार्ट है वो हमने अलजेब्रा में कर रखा है, ठीक है। देखो ये सवाल 99% तो वैसा ऐसा है कि ये सवाल सीधे सीधे एसएससी नहीं पूछने वाली, ऐसे सवालों का ये बेसिक्स है, इसका एप्लीकेशन होगा सवाल में, इसका एप्लीकेशन होने वाला है सवालों में। जैसे वो कहेगा कि ए बी सी के पास जो पैसा है वो इस तरीके से है कि ए का एक बटा सात, बी का एक बटा पांच, सी का एक बटा तीन बराबर है। वो सीधे ये नहीं कहने वाला, मगर सवाल को हम तभी उठा पाएंगे जब हम इन चीजों को कैलकुलेट कर पाएंगे। देख बहुत बेसिक है, देखो ए बाई सेवन बराबर है किसके, बी बाई फाइव के, और ये बराबर है किसके, सी बाई थ्री के, ठीक है। आगे आगे जाते हुए गलती कोई नहीं करेगा, ठीक है। देखिए ए बाई सेवन जो है वो बी बाई फाइव के बराबर है, जो कि बराबर है सी बाई थ्री के। अब देखो अगर मुझे ये सब बराबर करना है, अगर मुझे ये सब बराबर करना है तो आप मुझे खुद बता दो कि ए की वैल्यू मैं क्या डालूं, बी की वैल्यू क्या डालूं और सी की वैल्यू क्या डालूं। तो आप कहोगे सर वन जो है बराबर होता है वन के, बराबर होगा वन के। सभी को अगर हमने वन कर लिया तो सब बराबर हो जाएंगे, वन बराबर वन बराबर वन। तो क्यों ना ए को हम सेवन डाल दें, बी को फाइव डाल दें और सी को थ्री डाल दें। तो ए बी और सी का ratio कितना आ गया, seven ratio five ratio three. Sir ये सवाल भी आते हैं भाई, इसी में गलती होगी, अभी आगे देखना। देखो सौम्या ने गलती करी दी, क्या जरूरत थी भाई, कुछ गलती कर भी रहे आप, जरा कमेंट सेक्शन में देखिए, जैसे ही हम दो तीन सवाल अभी देखेंगे ना, सबका कंफ्यूजन बाहर आने लग जाएगा। तो समझते हुए चलो क्या कि भाई ए मतलब आपको इसको इसके बराबर करना है, इसको इसके बराबर करना है, तो वन कर दो इसे भी, वन कर दो इसे भी, वन कर दो इसे भी, तो ए की जगह सात डाल दो, बी की जगह पांच, सी की जगह तीन। आगे बढ़े, चलिए अभिषेक, मेंस लेवल जो है वो प्री के थ्रू ही गुजरेगा, है ना। चलिए इसे बताइए, तो अभिषेक हमारे तो हमारे को पता है ना क्या है कैसे नहीं है, प्लीज मुझे वैसे ही पढ़ाने दे, है ना। चलिए दीपक, ये तो मैंने पहले ही बोल रखा था, कमेंट करिए। अरुण सब बेस्ट है। चलिए अब यहां पर वो चीज आ रही है जो पिछले सवाल में दे रहे थे, तीन पांच सात बहुत बढ़िया, पंद्रह इक्कीस पैंतीस शानदार। चलिए भाई, भाई बिल्कुल जीरो से चलना। कई स्टूडेंट को लगे सर भाई जिनको बहुत बेसिक लग रहा है वो एक दो क्लास के बाद मिलेंगे, एक दो क्लास के बाद आना, तब जल्दी करके दिखाएंगे, मगर बेसिक के थ्रू ही वो जाएगा। देखो अब यहां पर क्या कह रहा है यार, ए बी और सी का जो ratio है, ए बी और सी का जो ratio है वो कितना है, वो one by seven ratio one by five ratio one by three है। इस बात को बड़े आराम से गौर से समझिएगा। अगर ए बी सी का जो ratio है वो one by seven ratio one by five ratio one by three, इसका मतलब पता है क्या है, ratio तो ए बी सी का यही है, ए की वैल्यू ये रही, बी की वैल्यू ये रही और सी की वैल्यू ये रही। मतलब अगर ए की वैल्यू वन बाई सेवन होगी तो बी की वैल्यू वन बाई फाइव होगी, तब सी की वैल्यू वन बाई थ्री होगी। लेकिन वो ये पूछ रहा है बताओ ए बी सी का अनुपात क्या यही है, लेकिन वो यहां पर पूछ रहा है इक्विवेलेंट, मतलब ये तो ठीक है लेकिन ये हमें देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। ये क्या नहीं लग रहा, हमें देखने में अच्छा नहीं लग रहा। तो इसी बात को घुमा फिरा के क्या लिख सकते हो वो बताओ। इसका मतलब यही है कि A one by seven, B one by five, C one by three, बिल्कुल सही है, ये ए बी सी का ratio है। लेकिन ऐसा करो नीचे से इन सबको हटाओ डिनोमिनेटर को, हमें वन चाहिए डिनोमिनेटर में, उसी को कहते हैं इक्विवेलेंट। तो देखो सात पांच तीन क्या कर सकते हैं भाई, तो अब ऐसा करो सबको एक ही नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कोई फर्क पड़ेगा क्या। जैसे मैंने लिखा ए बाई बी यानी कि ए ratio बी, अगर मैंने इसे भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया, इसे भी दो से मल्टीप्लाई कर दिया तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं। तो वही है, हम तीनों को एक ही नंबर से मल्टीप्लाई कर देते, किससे, सेवन फाइव और थ्री। तो क्यों ना सबके एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दें, क्योंकि नीचे से यहां से सेवन हटाना है, यहां से फाइव हटाना है, यहां से थ्री हटाना है, लेकिन मल्टीप्लाई सबको एक ही नंबर से कर सकते हैं। तो सबको मल्टीप्लाई कर दो, सबको मल्टीप्लाई कर दो किससे, सेवन इंटू में फाइव इंटू में थ्री, सेवन इंटू में फाइव इंटू में थ्री, सबको सेवन इंटू में फाइव इंटू में थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ जाएगा भाई, तो आ जाएगा फाइव इंटू में थ्री, सेवन से सेवन गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यहां पर कितना आ जाएगा, फाइव से फाइव गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, और यहां पर कितना आ जाएगा, थ्री से थ्री गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। ठीक है, ऐसे कुछ जादू टोना नहीं पढ़ना है कि बेटा इसमें कुछ नहीं करना, सात है तो सात को छुपा दो, पांच इंटू तीन यहां लिख दो, पांच को छुपा दो, सात इंटू तीन। अरे तुम इंस्पेक्टर बने हो, छुपाने उपाने वाला खेल बच्चों का यार।
आगे देखेंगे कहां पर और हम गलत गलत तरीके से ट्रिक के चक्कर में फंस जाते हैं और वहां पर लंबी कैलकुलेशन कर लेते हैं। बेसिक सी बात है, ठीक है, बेसिक सी बात है, हाँ या ना? आदित्य कमेंट पढ़ लिया, प्लीज बार बार ना करें, ठीक है, समझ गए बात को। तो छुपाना क्या है, मेन बात ये सबको नीचे से सफाई कर देनी है। तो 753 को हटा देना है, तो भाई 753 से मल्टीप्लाई कर दो, तो मतलब एलसीएम से मल्टीप्लाई करते हैं। और लिख लीजिए, एलसीएम से मल्टीप्लाई करने की कोशिश करते हैं। एलसीएम से बड़ा भी मल्टीप्लाई कर दिया तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं, डन है। राजीव दास, अगर एलसीएम से मल्टीप्लाई नहीं किया, किसी और नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर किसी और नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी। हाँ अंशुमन, हाँ देखो मैं बीच में अब आगे नहीं बोलूंगा। देखो जो स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि परसेंटेज का एक video रह गया था, दो video रह गए थे, आपको दिख रहा है ना नीचे ऐप का लिंक होगा, आप एक दिन का फ्री ट्रायल ले सकते हैं। कंप्लीट परसेंटेज के आपको सारे चैप्टर का डेमो मिल जाएगा, जो भी पेड वाला है वहां से देख लो यार, है ना। चलिए आगे बढ़े अगले सवाल पर। चलिए, हाँ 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 राघव राव, देखो अब कोई बार बार कमेंट करेगा ब्लॉक करना पड़ेगा, बाकियों को कमेंट करने दीजिए, ठीक है। वही तो मैं कह रहा हूं राहुल, क्या दिक्कत है उसमें। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहां पर प्रशांत का आंसर सबसे पहले आया है, उसके बाद गौरव का, ठीक है, बाकी फिर रवि, फिर मंडल जी, कुमार, योगेश, ठीक है। चलिए, अरे हम बात ही नहीं करेंगे, जो कमेंट कर रहे हैं करने दो, चिंता ना करो। अब देखो ये क्या कह रहा है, बाकी आंसर दीजिए, बाकियों ने आंसर क्यों नहीं दिया फटाफट से। कह रहा है देखो टू ए जो है वो बराबर है थ्री बी के, बराबर है फाइव सी के। सवाल कैसे आएगा ये शायद सवाल ना पूछे एसएससी, और उसके मूड का पता नहीं है, पूछ लेगी तो हम थोड़ी कहेंगे बेसिक सा सवाल है। कभी भी किसी सवाल को हल्के में मत लेना। कारण क्या है कि ये सवाल भी आपको दो नंबर देगा और बढ़िया से बढ़िया सवाल भी दो नंबर देगा। इसको ऐसे सवाल अगर गलत, कई स्टूडेंट्स के कम से कम बीस पच्चीस स्टूडेंट्स के ऐसे सवाल भी गलत हो जाते हैं, बहुत दुख होता है ऐसे सवाल गलत होने पर, बहुत ज्यादा गंभीर वाला दुख हो जाता है। तो नहीं करना ऐसा तो अरे बे यार हलवा सवाल है, अरे करना तो पड़ेगा एग्जाम में थोड़ी, अरे सर ये वाला सवाल बेसिक है ये तो हम कर ही देंगे, छोड़ो इसके नंबर दे देना, करना पड़ेगा, है ना। चलो यार मेरे को एक बात बताओ, ये इसके बराबर हो जाए, इसके बराबर हो जाए, इसके बराबर हो जाए, कैसे करेंगे?
आपके पास दो तरीके हैं, दोनों ही समझ लो, जैसे मन करे वैसे कर जाओ। पहला आप कर सकते हो यार इसको भी वन बना लेते हैं, दूसरे को भी वन बना लेते हैं, तीसरे को भी वन बना लेते हैं, एक तरीका तो ये है। तो भाई इसको वन बनाना है तो बताओ ए की वैल्यू क्या डालूं, आप कहोगे वन बाई टू, मैं कहूं इसको वन बना दो तो बी की वैल्यू वन बाई थ्री, मैं कहूं सी की वैल्यू क्या डालोगे तो वन बाई फाइव। आ गया हमारे पास ए बी सी का ratio. लेकिन ऑप्शन में वो ये देगा नहीं, देखने में अच्छा नहीं लग रहा ना, तो देखने में अगर अच्छा नहीं लग रहा so we will multiply all the numbers A B and C by क्या, दो तीन और पांच, तीनों को दो तीन पांच से मल्टीप्लाई कर दो, एलसीएम यही है। तो दो से मल्टी दो, यहां पर क्या है, दो से दो कट जाएगा तो बचेगा थ्री इंटू में फाइव, यहां पर बचेगा टू इंटू में फाइव और यहां पर बचेगा टू इंटू में थ्री। तो कितना आ गया, पंद्रह, दस और छह। बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। कहीं आपने हो सकता है ऐसे भी सीखा हो दूसरा तरीका, क्या दूसरा तरीका सीखा होगा कि भाई यहां पर हम क्यों ना ऐसा करें, इसको भी एलसीएम के बराबर कर दें, इसको भी एलसीएम के बराबर कर दें और इसको भी एलसीएम के बराबर कर दें। व्हाट डज इट मीन, इसका मतलब क्या है? देखिए इसका मतलब यह है कि ये जो नंबर है ना टू थ्री और फाइव, क्यों ना यहां पर भी टू थ्री फाइव का एलसीएम बना दें, यहां भी टू थ्री फाइव का एलसीएम बना दें और यहां भी टू थ्री फाइव का एलसीएम बना दें। दोनों तरीके हैं, बहुत आसान। तो यार एक ही जगह बताओ मैं क्या लिखूं कि यहां पर टू इंटू में थ्री इंटू में फाइव हो जाए, तो आप कहेंगे ए की जगह सर थ्री इंटू में फाइव लिख दो। मैं कहूं बी की जगह क्या लिखोगे, तो आप कहोगे सर टू इंटू में फाइव लिख दो, थ्री तो पहले ही है, और सी की जगह टू इंटू में थ्री, सी की जगह टू इंटू में थ्री। आ गया आंसर कितना, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव टू जा टेन और थ्री टू जा सिक्स। अब एक और बात आराम से सुनना, एक और यार छोटी सी बात यह है कि जरूरी नहीं है कि यहां पर एकदम एग्जैक्ट आंसर आ जाए, हो सकता है कि काटा पीटी करनी पड़े। मतलब समझिए, जैसे मान लो मैं यहां पे लिख दूं थर्टी, समझना, यहां पर हमने लिख दिया मान लो थर्टी। अब जो स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ रटते हैं, यहां पर अगर थर्टी लिख दिया तो क्या करना पड़ेगा, तो टू इंटू में थ्री इंटू में थर्टी, हर जगह। अब या तो एलसीएम समझो, दो तीन और तीस का एलसीएम कितना है, तीस, तो ये समझो कि मुझे हर जगह आराम से समझेंगे इस बात को, या तो ऐसा करो सबसे पहले इतना लिख लो फिर डी टाइप करो फिर आगे समझेंगे। नोट जरूर करना है, यहां पर आप टाइम वेस्ट करने नहीं आए हो, ठीक है, नोट करने कुछ सीखने आए हो, कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है तो जा सकते हैं, जाना ही चाहिए, टाइम वेस्ट थोड़ी करेंगे। पहले इतना नोट कर लो कि अपने पास दो तरीके होते हैं, अब इसको थोड़ा सा ट्विस्ट करते हैं फिर आगे समझेंगे। डी इज फॉर डन, ठीक है, डन है सबका। राजेश मैंने बोल दिया ऐप से देख लो, चलो डन है सबका। अब थोड़ा सा इसको ट्विस्ट करते हैं, थोड़ा सा क्या करते हैं, इसको ट्विस्ट करते हैं। जैसे अब हमने यार क्या किया यहां पर, हमने यहां पर थर्टी कर दिया, हमने क्या किया यहां पर थर्टी कर दिया। अब जरा आंसर बताओ कितना होगा, फटाफट से एक बार आंसर रगड़ दो, कितना हो रहा है थर्टी डालने से। आयुषी रिपीट कर रहा हूं मैं, अभी रिपीट करता हूं।
बताइए। सब जो है एक बार ही अपना आंसर देख लेंगे कि भाई हम आंसर क्या दे रहे हैं, बाकी स्टूडेंट्स आंसर क्या दे रहे हैं, कौन सही दे रहा है, कौन गलत दे रहा है। थोड़ा कमेंट सेक्शन भी देखिए, उससे आपको मोटिवेशन मिलेगा कि यार गलती मैं नहीं काफी कर रहे हैं, है ना, या ये भी मोटिवेशन मिलेगा यार काफी गलत कर रहे हैं, मैं सही कर रहा हूं। तो कमेंट्स को भी थोड़ा सा देखेंगे। देखिए अब हमने दूसरा पॉइंट क्या सीखा था कि यार हम क्या करते हैं, हम यहां पर भी एलसीएम ले लेते हैं, यहां पर भी एलसीएम लिख देते हैं और यहां भी एलसीएम लिख देते हैं। एलसीएम किसका, तो एलसीएम इन नंबर का two three thirty, two three thirty का एलसीएम लिख देते हैं। मैंने देखा है टू थ्री और थर्टी का एलसीएम तो थर्टी होता है, टू थ्री और थर्टी का एलसीएम थर्टी है। तो मैं यहां पर चाहता हूं नंबर थर्टी, मैं चाहता हूं कि यहां पर थर्टी बन जाए, मैं चाहता हूं कि यहां पर भी क्या बन जाए, थर्टी बन जाए। मैं स्पीड को थोड़ा कम करता हूं, मुझे लग रहा है थोड़ी सी ज्यादा हो रही है, थोड़ी सी ज्यादा हो रही है, थोड़ा धीरे धीरे बोलता हूं। और यहां पर भी कितना बन जाए, यहां पर भी थर्टी बन जाए। बस इतना सा काम करना है, एलसीएम एलसीएम एलसीएम, हर जगह एलसीएम करना है। अब बताओ यहां थर्टी बनाने के लिए ए की वैल्यू कितनी, तो पंद्रह, बी की वैल्यू कितनी दस, और सी की वैल्यू कितनी, तो एक। कितनी, एक। बस इतनी सी बात है। कई स्टूडेंट्स कई जगह क्या क्या रट लेते हैं। एमडब्ल्यूएफ का मतलब है विपुल मंडे वेडनेसडे फ्राइडे। मेरी पूरी कोशिश रहती है मंडे वेडनेसडे फ्राइडे कर पाऊं, नहीं हो पाती है तो यार ये मानना कि मेरी जो प्लस की क्लास होती है आठ बजे, उसके लिए मैं प्रिपेयर कर रहा होता हूँ, ये दिक्कत हो जाती है कभी कभी, ठीक है। क्लास वरना मंडे वेडनेसडे फ्राइडे six P M पर रहा करेगी, है ना। कभी नहीं होती है तो आ जाओ छह बजे, नहीं हो रही है तो सोचो मतलब नहीं है। और टेलीग्राम चैनल पे मैं पहले अपलोड कर देता हूँ, तो ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए यहां पर आते हैं। हाँ अरुण, बस दो एक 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 लेक्चर ही रह रहा है ना, बस उसको कर देंगे खत्म, चिंता ना करो। अब आगे आ जाओ यार। कई स्टूडेंट्स इसके लिए क्या ट्रिक पकड़ते हैं कि ऐसा करते हैं, यहां पर टू है तो टू को छोड़ो, थ्री और थर्टी लिख लो, ठीक है। यहां पर थ्री है तो टू इंटू थर्टी लिख लो, बहुत बढ़िया ट्रिक है ना। थर्टी है तो टू इंटू थ्री लिख लो, जो नहीं है वो लिख लो। इससे वो अपने लिए फालतू में एक तरीके से तो एक तो दिमाग को, दिमाग से सोच को जीरो करना चाह रहे हैं कि हम ट्रिक से कर जाएं। क्या ट्रिक करी कि टू तो यहां पर है तो हर जगह two into three into thirty कर देते, इससे कैलकुलेशन काफी बार बढ़ जाती है फालतू की। तो टू हो गया तो थ्री इंटू थर्टी लिख दिया, यहाँ पर थ्री हो गया तो टू इंटू थर्टी लिख दिया, और यहाँ पर थर्टी है तो टू इंटू थ्री लिख दिया। कोई बड़ी बात तो है नहीं, क्यों नहीं है, हम हर जगह क्या कर दे रहे हैं, हम हर जगह two into three into thirty कर दे रहे हैं, हर जगह। इसको भी वही बना ले रहे हैं, इसको भी वही बना ले रहे हैं। अब जरा देखो कि अब क्या है, अब ये आंसर नहीं आया, ये देखो ये तो 90 आ गया, मल्टीप्लाई करने लग जाओगे तो ज्यादा बड़ा आ जाएगा, अभी ये और आगे कटेगा, अभी ये आगे और कटेगा, तो तीन से गया ये दस बार और तीन से गया ये तीन, और आगे कट रहा है, दो से कट रहा है, ये पांच बार, फिर दो से कटेगा ये पंद्रह बार। अगर हमने नहीं काटा, अगर हमने नहीं काटा तो क्या हो जाएगा, अगर हमने नहीं काटा तो हमारे लिए कैलकुलेशन बढ़ जाएगी। अभी तो क्या था, अभी तो केवल ratio बताना था, ratio निकाल लिया आराम से बैठ के यहाँ पर, लेकिन टाइम फालतू लग गया। जब कोई एक नंबर को डिवाइड करना पड़ेगा, अभी वो बात करेगा कि भाई तीन लड़के हैं एक आदमी के, वो इस ratio में पैसे को डिवाइड करता है, पैसा इतना है, तो यहां पर देखो पंद्रह प्लस दस प्लस एक, छोटा सा नंबर बन रहा है प्यारा सा छब्बीस, और यहां देखो जोड़ने लग जाते बिना काटे पीटे तो बड़ा नंबर बनता। तो सिर्फ ट्रिक्स के पीछे नहीं भागना है, ठीक है। थर्टी सी कैसे आया सर? देखो थर्टी सी, देखो हम थर्टी, ये पहले गिवन था, अब सवाल हमने कर दिया अगर टू ए बराबर थ्री बी बराबर थर्टी सी, ये सवाल हम खत्म कर चुके हैं, ये सवाल खत्म कर चुके हैं, दूसरा सवाल था, ठीक है, ठीक है। रो, रोशन उतना बहुत एक बार प्रीवियस ईयर करके तो देखो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल पर नोट करते जाएंगे। पर ना ऐप, ऐप पर लाइव क्लास नहीं रिकॉर्डेड है, ताकि आप वहां से फटाफट पढ़ सके। लाइव में कई बार डिस्टर्बेंस होता है, नोट्स नहीं बना पाते हो आप, ठीक है, इसलिए। चलिए तो यहां पर आंसर देखेंगे 105, 110, 36। टाइम देखना इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हम कितनी देर में आंसर दे रहे हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, जैसे ही पांच स्टूडेंट आंसर दे देंगे आप में से सही, हम आगे बढ़ेंगे। क्या है, अब यहां पर काफी लोगों को टाइम लग गया, आप देखिए नीचे, और काफियों का अब गलत आ रहा है क्योंकि अब दोनों चीजें ऐड हो गई। अब क्या हो गया, दोनों टाइप ऐड हो गए। क्या हो गया, अब वो कह रहा है कि टू ए बाई सेवन बराबर है थ्री बी बाई इलेवन बराबर है फाइव सी बाई सिक्स, बराबर है फाइव सी बाई सिक्स। इसीलिए हमें सब आना चाहिए, इसीलिए हमें सब आना चाहिए। अब देखो यार, मैं ए बी सी की वैल्यू क्या डालूं कि ये तीनों चीजें बराबर हो जाएं। अब यहां पर एलसीएम लेने में तो बन नहीं रहा, तो फटाफट से हमने सोचा टाइम नहीं लगाना ट्रिक व्रिक का, भाई ए की जगह सेवन बाई टू डाल देता हूं, सबको वन बना लेते हैं अगर एलसीएम नहीं बना पा रहे। बी को मैं इलेवन बाई थ्री कर देता हूं, है ना, और सी को मैं क्या क्या कर देता हूं सिक्स बाई फाइव। ऐसा करने से क्या हो गया, ऐसा करने से ये भी वन बन गया, ये भी वन बन गया और ये भी वन बन गया। इतनी बात क्लियर है। उसके बाद ये एबीसी का ratio आ चुका है, ये आंसर बिल्कुल सही है, लेकिन ऑप्शन हमें ऐसा नहीं देगा, वो चाहता है कि हम इस गंदगी को साफ कर दें। तो क्या करेंगे, दो तीन पांच को हटाना है तो सबको दो तीन पांच से मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही आप सबको दो तीन पांच से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर आ जाएगा थ्री इंटू में फाइव, क्यों, दो भी था लेकिन वो इस दो से ये दो कट गया, सेम वे इधर पे टू थ्री फाइव से मल्टीप्लाई किया तो टू इंटू में फाइव बचेगा, थ्री तो कैंसिल आउट हो जाएगा। सेम वे यहाँ पर टू इंटू में थ्री बचेगा, फाइव कैंसिल आउट हो जाएगा। क्लियर है मेरे भाई? हाँ या ना? सब देख लेंगे, ठीक है। चलिए स्वदित शिवादीत चौबे, यार बहुत खुशी हुई, ठीक है। चलिए क्लियर है ना सबको? आंसर कर लेंगे इसे। फाइव थ्री जा फिफ्टीन या सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन इंटू में five one zero five ratio one one zero ratio thirty six. आगे कट रहा है क्या? नहीं कटेगा। आगे कट रहा है? नहीं कट रहा। पांच और एक छह नहीं कट रहा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर, ठीक है। अभिजीत बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं, मैं भी उसके लिए बहुत इंतजार में बैठा हूं। बट अगर आप उसे ले चुके हैं तो बस video की क्वालिटी आपको, जो भी ऐप पर परसेंटेज पड़ा है, video की क्वालिटी आपको थोड़ी सी बेकार लगेगी, क्योंकि तब मैंने स्टार्ट किया था, फोन से वो video शूट करी गई थी, उसको अपडेट करेंगे, दो चार सवाल और ऐड हो जाएंगे। बट अगर आपने ऐप मतलब कोर्स लिया तो उसको पढ़ते चलो, ठीक है। चलिए रावत जी अभी एडवांस लेवल पर आएंगे, थोड़ा आगे बढ़ने तो दो। चलिए टाइप नंबर टू आ गया। जो स्टूडेंट्स आंसर दे देते ना वो फटाफट से फिर नोट कर लिया करो सवाल को, ठीक है। और सैटेलाइट अविनाश ने काफी बार रिपीट की कहा है, देखो रिपीट भी देख लो, रिपीट देखो क्या किया हमने यहाँ पर, जिनको था थोड़ा सा डाउट, यार ये चीज तो हमें दी हुई है, अब बस ए की वैल्यू मैं क्या डालूं, बी की वैल्यू क्या डालूं, सी की वैल्यू क्या डालूं कि ये सब वन हो जाएं, सब कितने हो जाए वन। ये पूरा वन बनाना है मुझे, ये पूरा वन बनाना है, ये पूरा वन बनाना है। और वन बनाने से क्या हो जाएगा, वन वन के बराबर, वन वन के बराबर, ए बराबर बी बराबर, मतलब ये वाला पार्ट इसके बराबर, ए इसके बराबर। तो ए की वैल्यू क्या डालोगे कि ये वन बन जाए, तो सेवन बाई टू। बी की वैल्यू क्या डालोगे, इलेवन बाई थ्री, सी की वैल्यू क्या डालोगे, सिक्स बाई फाइव। बस फिर एलसीएम ले लिया, खत्म, कोई डाउट वाली बात ही नहीं है। दंगवाल वो रोक दिया है, वो रोक दिया है, ठीक है, फिर कमेंट ना करें कृपया। चलिए आ जाते हैं इस पर। अब ये वाले सवाल बड़े ही आसान होते हैं, केवल पी और क्यू का ratio पूछ रहा है। ट्वेंटी परसेंट तो देखो पर आगे जाके आप खुद करने लगेंगे। देखो ट्वेंटी परसेंट का मतलब ट्वेंटी बाई हंड्रेड ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई पी प्लस क्यू बराबर फिफ्टी परसेंट यानी फिफ्टी बाई हंड्रेड इंटू में पी माइनस क्यू। देखिए आगे चल के आप खुद ये बात देखेंगे, या आप अगर पढ़ चुके हैं तो आप ये देख ही रहे होंगे कि हम क्या करते हैं, सीधे परसेंटेज से परसेंटेज का साइन हटा देते हैं, क्योंकि परसेंटेज का मतलब तो डिवाइड बाई हंड्रेड ही होता है। उसके बाद सीधे जीरो से ये जीरो चले गया, मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आ गया, तो आ गया two P plus two Q बराबर फाइव पी माइनस में फाइव क्यू।
P को एक तरफ ले आओ, Q को एक तरफ ले आओ, तो भाई Q को इधर ले आए तो कितना आ गया, सेवन क्यू बराबर में थ्री पी, सेवन क्यू बराबर थ्री पी। अब एक इंपॉर्टेंट छोटा सा पॉइंट, ये सब उन स्टूडेंट्स के लिए जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हैं। क्या अगर मैं आपसे पूछूं कि P की वैल्यू बताओ कितनी होगी और Q की वैल्यू बताओ कितनी होगी, तो क्या आप बता सकते हैं? अगर मैं आपसे पूछूं, हाँ राहुल बोलने की स्पीड थोड़ा कम करता हूं, थोड़ा कम करता हूं, एक्चुअली आप लोगों को टू एक्स पर देखने की आदत है ना। चलिए, क्या अगर मैं आपसे पूछूं कि यार P की वैल्यू बताओ कितनी है, Q की वैल्यू कितनी है, ठीक है, तो हम बता नहीं सकते। रियल बात क्या है, we can't tell the exact value. मेरी इस बात को बड़े आराम से गौर से सुनना, आपने पढ़ा तो बहुत होगा बट छोटी छोटी बातों पे गौर करो। मैं यहां पर एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकता हूं, बात समझ रहे हो, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते समझो। अगर मैं कहूं कि भाई एक हमारे भाई साहब हैं, उनका नाम ए है, दूसरे भाई साहब का नाम बी है, इनके पास डेढ़ सौ आम है, वन फिफ्टी मैंगोज हैं और इनके पास फिफ्टी मैंगोज हैं। मैं आपसे पूछता हूं कि इनके पास जो नंबर ऑफ मैंगोज है उनका ratio कितना है, तो आप कहेंगे थ्री ratio वन। यानी कि हमें यह बात पता है कि ए और बी के पास जो आमों की संख्या है उसका अनुपात तीन अनुपात एक है, लेकिन इसका कहीं भी यह मतलब नहीं है कि ए के पास तीन आम है और बी के पास एक आम है। इसका मतलब यह होता है कि अगर ए के पास थ्री एक्स आम है तो बी के पास एक्स आम है। देखो एक्स की वैल्यू मैं पूछूं आपसे कितनी है, तो आप कहेंगे सर एक्स की वैल्यू फिफ्टी है। एक्स की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी है। लेकिन अनुपात की बात करें, यानी इसकी संख्या को जब इसकी संख्या से डिवाइड कर दोगे, इसके पास जितने मैंगोज हैं उसे इससे डिवाइड कर दोगे, तो हमेशा थ्री ratio वन आएगा, तो हमेशा थ्री ratio वन आएगा। अब देखिए यहां पर भी वही सेम चीज लागू होती है, यहां पर भी वही सेम चीज लागू होती है। मैं यहां पर देखो उसने पूछा पी ratio क्यू, इसमें भी छोटी छोटी गलतियां होती हैं, जैसे कोई आंसर जल्दबाजी में थ्री सेवन कह देगा, कोई जल्दबाजी में आंसर सेवन थ्री कह देगा, और दोनों में से कोई एक ही सही होगा, हाँ या ना। अब देखिए तो इसका मतलब देखो इसको दो तरीके से आगे कर सकते हैं, दोनों समझ लेते हैं, बहुत छोटी सी बात है बट देख लेते हैं। आप एक बार ही क्या करो, इस क्यू को वहां पर ले जाओ, तो क्या हो गया पी बाई क्यू बराबर थ्री बाई सेवन। तो देखो पी के सामने क्या है, तो हमने देखा कि भाई पी के सामने थ्री है, तो यानी कि पी अगर थ्री है तो क्यू सेवन होगा। अगर थ्री हुआ तो यानी कि हम कह सकते हैं पी अगर थ्री एक्स है तो क्यू सेवन एक्स होगा, और एक्स से एक्स तो कट ही रहा है। दूसरा, अगर वो ए बाई बी की फॉर्म में कुछ ऐसे देखने को मिलता है, देखो p by Q बराबर थ्री बाई सेवन, तो इसका मतलब ये हुआ कि p की वैल्यू तीन है तो q की वैल्यू सात है। आप इसी बात को इसमें भी समझ सकते हैं कैसे। P की वैल्यू देखिए कितनी है तो सेवन है, तो Q की वैल्यू कितनी है तो तीन है। मैंने क्या बोला, P की वैल्यू अगर सेवन है तो Q की वैल्यू कितनी है, थ्री है। बात को ऐसे भी भाई जब सवाल ऐसे देगा तो तुरंत समझ आए P की वैल्यू अगर तीन हुई, तीन है नहीं, अगर P की वैल्यू तीन है तो Q की वैल्यू सेवन है, ऐसे देता है तो P की वैल्यू अगर सेवन है तो Q की वैल्यू तीन है। आमने सामने वाली चीज देखनी, बहुत छोटी सी चीज है, बहुत छोटी सी चीज है। तो यहां पर हमें मिल गया कि P ratio Q बराबर थ्री ratio सेवन। बहुत टुच्ची सी बात है, लेकिन इस टुच्ची सी बात पर भी एक सवाल बहुत बेहतरीन हम बना सकते हैं जिसमें अच्छे से अच्छे धुरंधर जो अपने आप को मानते हैं वो गलत आंसर बता देंगे। बताओ करोगे ऐसा सवाल? ऐसा सवाल करोगे? चलिए अमरदीप धन्यवाद। अच्छा गलत लिख दिया क्या? अच्छा P की वैल्यू, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है भाई, ये यहीं यहीं पे गलत हो गया, तो यहां पर इसको ले गए तो इसको यहां पर लाना था ना, सॉरी कमेंट ही नहीं देखा, कोई बात नहीं है, तो छोटी सी बात है, ठीक है। चलो अभी देखते हैं वो सवाल, बढ़िया सा देखते हैं, एक बढ़िया सा सवाल देखते हैं। देखो यहां पर यही सवाल में मैं आगे कंटिन्यू करता हूं, इसी सवाल में मैं आगे कंटिन्यू करता हूं। डन है तो पहले डी बता दो। चलिए अभिजीत, हमें प्रसन्नता हुई, ठीक है। अगर आप देख चुके हो ऐप पर video तो यहां मत देखो, ठीक है, डन है ना। चलिए अब इसी सवाल में ऐसा करते हैं, इसी सवाल में आपको ये पता चल चुका है क्या कि P की वैल्यू अगर सेवन है तो Q की वैल्यू तीन है। अब आगे सवाल, P की वैल्यू अगर सेवन है तो Q की वैल्यू तीन है। आप मुझे ये बताइए P plus Q divided by P minus Q की वैल्यू क्या होगी? P plus Q divided by P minus Q की वैल्यू क्या होगी बताइए। इसके बाद लेते हैं बढ़िया सवाल, कितनी होगी? फाइव बाई टू। अगर आप एक बार कमेंट सेक्शन देखते चलना, कमेंट सेक्शन देखते चलना, तो P plus Q divide by P minus Q ये हो गया हमारा seven plus three divided by seven minus three. बात सही है, ठीक है। अगला सवाल, सही सही आंसर देंगे, सही सही आंसर देंगे। अगला सवाल मैं आपसे पूछता हूं कि बताइए P square divided by P plus Q, इसकी वैल्यू क्या होगी? आपके ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए, पहले सारे ऑप्शन देख लो, forty nine by ten, option B nine by ten, option D ten by seven, और चलो एक रख देते हैं कांट बी डिटरमाइंड, यानी हम पता नहीं लगा सकते, कांट बी डिटरमाइंड। ये चार ऑप्शन है मान लो। क्या होगा? ए बी सी या डी? ए बी सी डी बताइए।
सभी ऑप्शन देखिए क्या क्या ऑप्शन आ रहे हैं। मैक्सिमम से मैक्सिमम मेरे ख्याल से आ, दो परसेंट का सही है, मैक्सिमम दो परसेंट, ठीक है। चलिए तो दो परसेंट से समझ जाओ कि कौन सा होगा answer correct. So the correct answer is can't be determined. अब समझो इसको आराम से बेसिक से कि भाई कांट बी डिटरमाइंड क्यों हुआ। हमने यहां पर P की वैल्यू सेवन और Q की वैल्यू तीन पुट करके जब आंसर निकाला तो 49 बाई टेन आ रहा था, लेकिन ये गलत क्यों है? अब आते हैं फिर से अपने उस बेसिक पर। क्या यहां पर हमने P और Q का ratio देखा सेवन ratio थ्री, यानी कि अगर P सेवन है तो Q थ्री है, सेवन थ्री है नहीं। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि P जो है वो सेवन एक्स है, X की वैल्यू नहीं पता, और Q जो है वो थ्री एक्स है। बात सही है। तो देखो अगर मैंने P की वैल्यू यहां पर सेवन एक्स लिखी होती और Q की वैल्यू थ्री एक्स लिखी होती, यहां सेवन एक्स यहां पे थ्री एक्स, तो आप देख रहे हो ऊपर x कॉमन आ जाएगा, मतलब नीचे x कॉमन आ जाएगा, और इसी तरीके से ऊपर भी x कॉमन आ जाएगा और x से x कैंसिल आउट हो जाएगा। X से x क्या हो जाएगा? कैंसिल आउट हो जाएगा। लेकिन अगर आप यहां पर देखें, अगर आप यहां पर देखें तो आप यहां पर देख रहे हो कि ऊपर तो x स्क्वायर आ जाएगा, सेवन एक्स का स्क्वायर और divided by seven x plus three x. तो देखो x जब आप कॉमन लेंगे तो, तो ये x बच जाएगा, तो ऊपर तो ये x बच गया ना। अगर ये आंसर 49 बाई टेन तो तब होगा ना जब x की वैल्यू वन होगी, यानी कि जब हम ये कहें कि नहीं भाई p तो सेवन ही है और q थ्री ही है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर x की वैल्यू टू होगी तो आंसर कुछ और आएगा, थ्री होगी तो कुछ और आएगा, फोर होगी तो कुछ और आएगा। तो यहां से हम क्या बात को समझते हैं मयंक, अब तो सही कर लो, है ना। चलो तो इस बात से हम यहां इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं क्या कि जो डिग्री है, what is the meaning of degree, तो डिग्री का मतलब होता है मैक्सिमम पावर। मैक्सिमम पावर जो होती है, मतलब अभी आगे डिग्री पे भी थोड़ा सा बात कर लेंगे, बहुत छोटी सी बात है। मैं आपसे पूछूं कि भाई डिग्री सेम होनी चाहिए, जैसे अगर मैं अब आपसे पूछूं, अगर हमसे ये पूछा जाता इसकी वैल्यू बता दो, तो क्या हम बता पाते? इसकी वैल्यू बता पाते? हाँ या ना बोलेंगे, यस या no. P square divided by P into में क्यू। बात समझ में आ रही है सभी के? आ रही है भाई?
बहुत बढ़िया। तो इसका हम इसका हम वैल्यू बता सकते हैं, बिल्कुल बता सकते हैं। क्यों? क्योंकि अब यहां पर यूनिट x हो जाएगी तो x का स्क्वायर, नीचे x इंटू मैक्स x का स्क्वायर। तो डिग्री का मतलब होता है मैक्सिमम पावर। जैसे अब जब ये इसकी पावर x है, इसकी भी पावर x है, मतलब इसकी यूनिट x, इसकी यूनिट x, तो x स्क्वायर हो जाएगा। तो डिग्री कितनी होगी? टू। यहां पर भी डिग्री कितनी? टू। तो डिग्री सेम हर एक पर। अच्छा, अगर हम यहां पर प्लस, क्या हम इसकी वैल्यू बता पाएंगे? लास्ट लास्ट लिखते जाना है छोटी छोटी चीजें। क्या हम इसकी वैल्यू बता पाएंगे? हाँ या ना? शिट, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। P square divided by P into में क्यू प्लस टू पी, क्या इसकी वैल्यू बता पाएंगे हम? हाँ या ना? हाँ या ना? आराम से सोच समझ के, सोच समझ के बोलेंगे सब और एक ही बार बोलेंगे। Hemant, love you from Katihar, love you too भाई, लव यू टू। ठीक है, चलिए इसकी वैल्यू हम नहीं बता सकते। क्यों नहीं बता सकते? यहां पर एक्स स्क्वायर, यहां पर x square, x into x, x square, लेकिन यहां पर एक्स रह जाएगा, यहां पर एक्स रह जाएगा, यानी कि सबकी जो हमारी यूनिट है वो क्या होनी चाहिए? तो सबकी ही यूनिट एक्स स्क्वायर होनी चाहिए। बताइए क्लियर है? सो ये भी कांट बी डिटरमाइंड। तो ये छोटे छोटे सवाल है, बहुत जल्द ये सवाल भी उठ के खड़े हो सकते हैं, आ सकते हैं कि इसकी वैल्यू बताओ, हम तुरंत गलत बता सकते हैं। तो इसलिए याद रखना है कि डिग्री सेम होनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मनोज देखो तुम प्रीवियस ईयर लगा के देखो, अगर लग रहा है तो क्या दिक्कत है, है ना। एक बात देखो, एक छोटी सी बात आप सभी के काम की बात। देखो क्या हो रहा है आजकल, आजकल आप देखोगे यूट्यूब पर यहां वहां इतना सारा मटेरियल है, इतना सारा मटेरियल है कि हम कवर नहीं कर सकते। मेरी बात बहुत गौर से सुनिएगा। देखिए आप, आप में से कईयों ने देखा हो कि कई यूट्यूब चैनल पे कहीं परसेंटेज पूरा पड़ा है, किसी ने रेशियो पूरा डाला है, बहुत सारा मटेरियल है। आप एक बात याद रखना, किसी भी एक को पकड़ लो, ठीक है, कहीं भी किसी एक पर भरोसा करके उसको पढ़ जाओ, फिर आगे कभी कुछ कभी कुछ पढ़ते जाओ। देखो ऐसा मत सोचो कि एक साथ मैं चार पांच चीजें इकट्ठी कर लूंगा, चार पांच किताबें इकट्ठी कर लूंगा, मैं फिर पढ़ना चालू करूंगा। नहीं, ये सीखने का प्रोसेस है ना, वो हमेशा चलते जाता है। जैसे मैंने, मेरे पास भाई पहले दस किताबें थी अर्थमेटिक की, कभी किसी से कुछ लेके पढ़ ली, कभी कुछ, तो ऐसा नहीं चीजें खत्म हो गई। अभी भी हम कोई किताब या कोई यूट्यूब पे चैनल पे ऐसी डाला परसेंटेज, कोई अच्छा सवाल मिला तो उसे अभी भी उठाते रहते हैं। तो जो सीखने का प्रोसेस है वो चलता रहता है, क्योंकि अब हम इस फील्ड में आपको सिलेक्शन लेना फिर छोड़ना है, क्या छोड़ना है, ये तैयारी है ना, फिर तो जॉब करोगे डिपार्टमेंट में। तो वही कह रहा हूं, पहले एक किताब उठाओ, उसको खत्म करो, वो जब हो जाती है तब आगे बढ़ो। गलती क्या हो जाती है, हम चारों किताब एक साथ ले लेते हैं, कहते हैं इससे चारों से एक साथ पढ़ना शुरू करेंगे, एक को भी हम खत्म नहीं कर पाते।
ऐसे हम चार कोर्सेज लेने की सोचते हैं कि चार कोर्सेज ले लेंगे तब तो हम सौ में से दो सौ मार देंगे, ऐसा नहीं है। कहीं से भी एक बार परसेंटेज ratio पढ़ लिया, अब प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, अकेले खुद बैठ के, यूट्यूब यूट्यूब पे नहीं, खुद बैठ के सवालों से पेन चलाओ। आजकल आप देखो सब ऐसे देखते रहते हैं, मैथ को देखने वाला सब्जेक्ट थोड़ी है, कोई जीएस वीएस थोड़ी है कि सीधे दिमाग में घुसते जाएगा। ऐसे देखते हैं maths को, अच्छा हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया ना। मैं आपको बहुत अच्छे से देखो अपना छोटा भाई बहन मान के, अपना जूनियर मान के, अपना एक आप टीचर स्टूडेंट मान के मैं आपको बड़े कायदे से समझा रहा हूं कि किसी कोर्स में कोई ऐसा वो नहीं है कि हाँ भाई एकदम पढ़ते ही सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं नहीं, सिलेक्शन आपकी मेहनत से हो, भटको मत, अपने पे भरोसा रखो। कोई कोर्स, मेरा कोर्स, कोई कोर्स लेने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपने कहीं भी एक बार ढंग से पढ़ लिया, छोड़ो, कुछ नया कहीं नहीं मिलने वाला। सब कहेंगे हम जो पढ़ाएंगे उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, सब फर्जी बातें। आपको एग्जाम वाले दिन सवालों में दिमाग लगाना ही पड़ेगा, आप नोट कर लो। और जो दे के आए होंगे, जिनने चार कोर्स पढ़ रखे हैं, पांच कोर्स, वो मेरी बात से कनेक्ट हो पा रहे होंगे। हमने पेपर नहीं दिए, हमने पेपर क्लियर नहीं किए, सब चीजें की हैं। तो ये नहीं है कि किसी कोर्स में ऐसा जादू है कि वो तुम्हें नैया एकदम पार करा देगा। डायरेक्शन जरूरी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, बट एक बार पढ़ के प्रैक्टिस करो। ये दिमाग से निकाल दो कि मुझे चार कोर्स चाहिए, छह कोर्स चाहिए, वो टीचर फलाना कोई अलग पढ़ाएगा। ये गलतियां हमने करी, मैं नहीं चाहता कि आप दोहराएं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन छोटी छोटी बातों को लिख लिया करो या याद रखा करो बस, ठीक है। अपडेटेड तो बहुत बेकार चीज है, उसको कभी और ही बात करेंगे। अपडेटेड का मतलब सिर्फ तीन साल पढ़ना, पिछले तीन साल के पेपर लगाना ही अपडेटेड है, ये बेकार है। तीन साल का पढ़ जाओगे उसके पुराना नहीं आएगा क्या? दसवीं बारहवीं के पेपर चल रहे हैं क्या बोर्ड के, हम्म, कि तीन साल का ही पढ़ के जाओगे? बच्चे भी खुश हो जाते हैं, अपडेटेड है भाई साहब, बहुत बढ़िया। चलिए बताइए, <laughs> आगे बढ़ो। अजय वो आगे जैसे जैसे हम बढ़ते जाएंगे वो आते जाएगा, ठीक है। प्रथम बार बार कमेंट ना करिए, बोला तो था कि वो जैसे ही अपना कंप्लीट हो जाएगा उसके चार पांच दिन बाद डिलीट कर देंगे, ऐसी बात करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अपने एक दो तीन चार पांच, चलिए पांच का आंसर आ चुका है, पांच का आंसर आ चुका है। चलिए भाई देखते हैं। Forty percent of A plus B बराबर three by five of A minus B, forty percent है। यहां पर आगे परसेंटेज नहीं है काटने के लिए, तो फोर्टी परसेंट का मतलब तुरंत लिखा हमने टू बाई फाइव, फाइव से हमारा ये फाइव कैंसिल आउट हो गया, तो two A plus two B, समझ पा रहे हो? ऐसे कर जाओगे नहीं कर जाओगे, बराबर थ्री ए माइनस में थ्री बी, ये ए और बी कैपिटल लिख लेना, ठीक है। बस ए को एक तरफ पहुंचा दो, बी को एक तरफ पहुंचा दो, तो ए की वैल्यू फाइव आ गई और बी की वैल्यू वन आ गई, तो फाइव टू जा टेन और टेन माइनस थ्री मतलब कि सेवन खत्म। हाँ या ना, बात क्लियर है?
अच्छा इसमें सॉरी सॉरी इसमें अरे कमी है, इसमें कमी है, ये भी कांट बी डिटरमाइंड होगा ना, नीचे ये भी तो होगा, ये कांट बी डिटरमाइंड होगा क्योंकि एक्स रह जाएगी। बात समझिए, सवाल यहां पर टाइपिंग एरर था, ठीक है। अरे हिंदी में इसमें क्या लोगे मेरे भाई, बात समझ में आ रही है कि इंग्लिश में मतलब पहले सवाल गलत क्यों था, क्योंकि ये जो हमारा आंसर आता वो सेवन एक्स आता, लेकिन यहां पर यूनिट एक्स, यहां पर एक्स, यहां पर एक्स, यहां पर एक्स, तो एक्स हटा हट जाएगा, तो नीचे आ जाएगा seven divided by five plus one यानी कि सिक्स, तो आंसर आ गया सेवन बाई सिक्स। करेक्ट है, बहुत आसान है, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। आंसर कितना आएगा, सेवन बाई सिक्स, ठीक है। एक्स कैसे रह जाता है विवेक, क्लास को फिर से स्टार्टिंग से देखना। चलिए अगला सवाल, तो यहां पे सबसे पहले आंसर आया है सत्यम का, देन प्रशांत, चिराग आ गया, ठीक है, आ गया भाई, सबका आ गया, काफी तो गलत ना करो। यहां पर क्या है, सीधे हमने देखा कि 120% ऑफ ए बराबर 80% ऑफ बी, परसेंटेज से परसेंटेज गया, 40 से गया ये दो बार, 40 से गया ये तीन बार, यानी कि ए की वैल्यू अगर दो है तो बी की वैल्यू तीन है, तो दो और तीन पांच रेशियो। अब यहां पर क्या है, आराम से जल्दबाजी नहीं करनी है, बी माइनस ए कहा है या ए माइनस बी क्या है, तो बी पहले बी और ए बाद में, तो फाइव माइन थ्री माइनस टू यानी कि one, so the answer is five ratio one, पांच अनुपात एक। इसको भी कोई गलत कर रहा है क्या? चलिए आगे देखते हैं अगला सवाल। देखिए जैसे ही आप में से पांच आंसर दे देंगे अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है, वेट नहीं कर रहे हम। हाँ मेरे भाई क्रिएटर मिथुन, सबसे पहले आंसर दिया है चिराग ने, देन तुषार ने, देन ज्योति, सत्यम। चलिए हाँ संदीप, हाँ अनअकैडमी ने लगा रखी है, है ना। चलिए क्या कह रहे हैं, अब यहां पर भी बहुत आसान है, इस सवाल में हम सीधे उठा सकते हैं कि ए की वैल्यू सेवन मान सकते हैं, सेवन एक्स होगी, बी की वैल्यू थ्री एक्स होगी और सी की वैल्यू फाइव एक्स होगी, तो बस एक्स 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 रहेगा, सबकी यूनिट एक्स रहेगी तो एक्स कट जाएगा। देखो हमें थोड़ा सा अलर्ट कब होना है, अभी तक तो ऐसा सवाल आया नहीं, लेकिन अलर्ट हम तब हो जाएंगे जब वो एक ऑप्शन दे देगा कांट बी डिटरमाइंड।
C and D या नन ऑफ दी अबव, वहां पर थोड़ा अलर्ट हो जाना है। अगर हमसे पेपर बनवाए हम बिल्कुल वो सवाल डालेंगे, क्योंकि 80% जनता गलत करेगी। तो यहाँ पर तो कुछ नहीं था, सेवन थ्री और फाइव वैल्यू डाल देनी थी, सात और तीन दस और पांच पंद्रह ratio, सात का डबल हो गया चौदह, चौदह में से गया तीन ग्यारह, ग्यारह में से गया अपना पांच तो आ गया छह, तीन से कट रहा है तो फाइव ratio टू। बात क्लियर है? अच्छा फोर आ रहा है क्या? पांच चार, कहां पे गड़बड़ कर दी, एक सेकंड, सात दूनी चौदह, चौदह और तीन ऐड करना था, माइनस कर दिया, ठीक है सॉरी, चौदह और तीन सत्रह, सत्रह में से पांच किया तो बारह, ठीक है। आगे बढ़ सकते हैं अगले सवाल पर। अरुण अब उस पर ही काम चल रहा है, देखते हैं क्या होता है, उस पर काम चल रहा है बिल्कुल तगड़ी तरीके से, मतलब क्वालिटी चेंज वाला ऑप्शन देना उसमें। चलिए शुभम, क्रिएटर मिथुन, उसका सव-, इसका, इसका जवाब बहुत लॉजिकल है, आप समझ पाएंगे, है ना, बट क्लास के एंड में जुड़े रहेंगे तो मैं बताऊंगा। वन टू आ चुका है, आगे बढ़ते हैं भाई। क्या कह रहा है सवाल, A B C D E F का जो ratio है वो वन ratio टू, इसका मतलब आप समझ रहे हैं एक्चुअली में ये समानुपात है, proportion है, यानी ए बाई बी बराबर है B by sorry C by D के, और ये बराबर है ई बाई एफ के, और ये बराबर है वन बाई टू के। तो इसका मतलब क्या है कि मैं ए की वैल्यू सी के बराबर और सी की वैल्यू ई के बराबर और सबको वन मान सकता हूं, बी की वैल्यू डी के बराबर, डी की वैल्यू एफ के बराबर, उसको टू के बराबर मान सकता हूं। सवाल में कह रहा है कि भाई three A plus five C plus seven E की वैल्यू बताओ, सबकी जगह वन डाल देंगे तो सात तीन दस पांच पंद्रह डिवाइडेड बाई, वहां पर भी क्या है पंद्रह है और पंद्रह इंटू में दो आ जाएगा, हाँ है ना, ये क्या है seven plus three plus five तो फिफ्टीन, और बी डी एफ सब बराबर है तो फिफ्टीन इंटू में टू, पंद्रह से पंद्रह गया, तो फिर से हमारा आंसर कितना आ गया वन बाई टू या one ratio two, one by two या वन ratio टू, ठीक है। अभी देखो एक दो सवालों के बाद ही आपको एक बहुत बेहतरीन चीज मिलने वाली है, चिंता नहीं करना बस। चलिए हेडिंग डालेंगे टाइप, अच्छा टू कैसे आया, कहां पर टू कैसे आया, ये वाला टू, हमने ए की वैल्यू वन मान ली, बी सी की वैल्यू वन मान ली, ई की वैल्यू वन मान ली, बी की वैल्यू डी के बराबर और एफ के बराबर जो कि टू के बराबर मान ली। तो जब आप इन, इन तीनों को ऐड करोगे तो आप क्या लिख सकते हो, seven plus three ten plus five fifteen, ऊपर आप लिख सकते हो पंद्रह ए क्योंकि ए सी ई सब बराबर है, नीचे लिख सकते हो पंद्रह B, A B B D F बराबर है, पंद्रह से पंद्रह गया, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू, वही चीज है, वही टू है। अगला सवाल, जिनको आता है बढ़िया, नहीं आता तो सीखेंगे।
बिल्कुल मिथुन, बिल्कुल यही तो बात है, सब तो तामझाम कर ही रहे हैं ना, हाँ या ना? बताओ, गलत हो तो बताओ। मैंने तो पहले ये बात बताई सबको बिल्कुल क्लियरली। चलिए सबका आ गया चार छह पंद्रह। चलिए अब यार इसमें भी कौन गलत कर रहा है? दो दो पांच, दो छह पांच, दो तीन पांच, कैसे गलत करो? देखो सवाल को समझो आराम से, बहुत बेसिक सा सवाल है, लेकिन यहां पर कई स्टूडेंट कैसे करते हैं उस पर बात करेंगे और आप बताना क्या आप भी ऐसे करते हो। दे रखा है कि ए और बी का जो ratio है वो कितना है, टू ratio थ्री है, और बी और सी का जो ratio है वो टू ratio फाइव है। तो बताओ ए बी सी का ratio कितना है, ए बी सी का ratio कितना है। देखो ए लिखा, बी लिखा और ये हमने सी लिख दिया, ठीक है। अब देखो ए बी का ratio टू और थ्री का मतलब समझ रहे हैं ना आप, अगर ए टू है तो बी कितना है, तीन। जिनको आता है वो भी ध्यान देंगे, मैं एक बात बताऊंगा, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, जब बी हमारा टू है, जब बी हमारा टू है तब सी कितना है, पांच है। जब बी हमारा टू है तब सी कितना है, पांच है। दो क्रिएटर मिथुन, मैं तुम्हें चाहे तो ब्लॉक भी कर सकता हूं, बट ये कोई बात छुपाने वाली तो है नहीं कि ये जो भी मैं पढ़ा रहा हूं वो पेड कोर्स का प्रमोशन नहीं है, बिल्कुल है। मैं चाहे तो टफ सवाल दिखा के मैं कह सकता हूं अरे यार सर तो बड़े बढ़िया सवाल कराते हैं, इनसे तो हमें पढ़ना ही पड़ेगा क्योंकि ये सवाल तो हमने कहीं पढ़े नहीं है, मैं वो भी कर सकता हूँ। यूट्यूब से इत्तू सी इनकम होती है, इत्तू सी, इत्तू भी नहीं होती, वो भी मैं चाहता हूँ कि भाई मैं आपको आगे दूं। क्या अगर मैं पेड कोर्स पे पढ़ा रहा हूँ या पैसे लेके कुछ पढ़ा रहा हूँ, फीस बहुत मिनिमम है, तो क्या वो गलत है? मैं जेन्युइन चीज दिखा रहा हूँ कि यार आपको ये चीज मैं पढ़ा रहा हूँ, मेरा पढ़ाने का स्टाइल ये आपको समझ में आता है, देन यू कैन ज्वाइन, गलत तो नहीं है। बताओ, दिल पर हाथ रख के पूछो मेरे भाई, दिल पर हाथ रख के। पंद्रह सौ रुपए में पूरा maths पढ़ रहे हैं, चलिए तो ऐसे ना करो, है ना। अरे निकल विकल नहीं है, अरे इग्नोर की बात भी नहीं है, आ जाओ इधर पर। अगर आपको अच्छा लगता है यू कैन ज्वाइन, मैं आपको एकदम जेन्युइनली बताने की कोशिश करूं कि आपको कैसे पढ़ना चाहिए। आइए आगे, आप जानते हैं बहुत बढ़िया, बट डराना इज नॉट माई एम। आइए सवाल पर देखिए यार, इसमें आप में से कई स्टूडेंट ऐसे करते होंगे, कहीं पढ़ा होगा कि यहां पर टू है तो टू को यहां पर सरका के यहां लिख दो, समझना आराम से, यहां पर टू है तो टू को यहां पर उठा के यहां लिख दो, यहां पर थ्री है तो थ्री को इधर पे करके इधर पे थ्री लिख दो। एक बार कमेंट करके बताएंगे क्या आप में से कोई है जो ऐसे करता है, यस या नो बताइए।
अरे लड़ो मत मेरे भाई, यहाँ पर लड़ो मत। क्रिएटर में तुम, तुम भी अच्छे, सब अच्छे हैं, बट मेरे को क्लियर करना है ना। हाँ देखो कई, अगर आप नीचे कमेंट देखें तो कई सारे ऐसे करते हैं। हम इस आदत को आज बदलेंगे, हम आज इस आदत को बदलेंगे। मैं आपको समझाना चाह रहा हूं क्यों। अगला सवाल जो है पूछा गया और पूछा जाएगा। ये हम कोई बच्चे हैं क्या, हमें कोई रटना है कि हम ऐसे सरका के लिख देंगे बहुत आसान हो गया, ये देखो चार हो गया, ये छह हो गए, पंद्रह हो गया, कितना आसान है। ये मुझे पता है, आपको पता है, तो क्या एग्जामिनर को नहीं पता? डिपार्टमेंट में से ही कुछ लोग चुन के उन, उनसे ही सजेशन मांगे जाते हैं क्वेश्चंस वगैरह के। पहले के टाइम के एसएससी का बता रहा हूं, तो क्वेश्चन बनाने वाले को सब पता है कि हम ऐसे कर रहे हैं। ये तरीका बेकार है। ये तरीका क्या है? ये तरीका बिल्कुल बेकार है। अब हम समझेंगे क्यों। अभी तो देखो, अभी बिल्कुल बेसिक से समझो, कभी दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, बहुत आसानी से हो जाएगा। देखिए क्या, देखो जब ए के पास दो रुपए हैं तो बी के पास तीन है, और जब बी के पास दो रुपए हैं तो सी के पास पांच है। लेकिन यार अगर मैं ए और सी को कनेक्ट करना चाह रहा हूं, अगर ए और सी को कनेक्ट करना चाह रहा हूं तो इन दोनों को तो मुझे सेम करना पड़ेगा ना। इन दोनों को सेम करूंगा तभी तो मैं ए को सी से कनेक्ट कर पाऊंगा, यानी कि इन दोनों को सेम कर दो, बस हमारा काम हो जाएगा। तो मैंने ऊपर दो से मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखो रेशियो का मतलब क्या होता है समझना, और जिस स्टूडेंट को ढंग से पढ़ना है वो फुल स्क्रीन करके पढ़ो, कमेंट ना करो, कमेंट ना करो, कमेंट कर दो ऑफ, ठीक है। चलिए अब इस बात पर आ जाओ, अब इस बात पर आ जाओ। जब ए के पास दो है तो बी के पास तीन है, जब बी के पास दो है तो सी के पास पांच है। हमने कहा कि दोनों को सेम बनाएंगे। अब देखो रेशियो का मतलब होता है समझना कि अगर आप इससे मल्टीप्लाई कर रहे हो तो इससे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, नहीं किया तो क्या हो जाएगा, नहीं किया तो चेंज आ जाएगा। जैसे मैंने कहा टू बाई थ्री, मैंने नीचे टू से मल्टीप्लाई कर दिया, क्या ये सही है अपने मन से? नहीं। अगर टू से मल्टीप्लाई अपने मन से करना है तो ऊपर भी करो, अदरवाइज चेंज हो जाएगा। सेम वे हमने यहां पर देखा कि यार यहां पर थ्री है तो यहां पर टू है, दोनों को सेम करना है तो इसको टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा। क्यों? हम इस रेशियो को बना के रखना चाहते हैं। मैं इतना डिटेल में क्यों बता रहा हूं, अगला सवाल आपको बता देगा वो बात। फिर यहां पर टू है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, सिक्स बना लिया दोनों को, तो इसको भी थ्री से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो देखो ऊपर आ गया फोर, यहां पर यहां भी सिक्स बन गया, यहां भी सिक्स बन गया तो सिक्स, और ये आ गया फिफ्टीन। क्यों उस बच्चों वाले तरीके पर हम जा रहे हैं, क्यों हम इस बच्चों वाले तरीके पर जा रहे हैं कि इसको यहां लिख देते हैं उसको वहां लिख जाते हैं? हाँ या ना? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, क्लियर करते हैं सवाल को। चलिए अब जरा इस सवाल को ट्राई करिए। हाँ पॉल, हाँ।
अब देखिए जरा, देखिए जिनको भी कुछ क्वेरी करनी है किसी तरीके की, वो केवल क्लास के एंड पर, यानी कि 10 मिनट बाद। अब यहां पर देखो, चलो छोड़ो, हम्म, यहां बताओ सचेंद्र पढ़ लो, चलो धन्यवाद धन्यवाद, ठीक है। कमेंट देखेंगे थोड़ा, और एक स्टूडेंट एक ही बार कमेंट करें, एक स्टूडेंट एक ही बार कमेंट करें। गुरप्रीत इस बारे में यार पता नहीं है, बट देख लो आप लोग। देखो यार ए बी का ratio कितना है 8 और 9, और बी सी का ratio कितना है 12 और 23, 12 और 23। बच्चे की अभी तो ये देखो ए बी सी है, आगे हम डी को और लगा देते, ऐसे भी तो सवाल आए हुए हैं, आगे हमने डी को और लगा दिया, अब हम सबको बराबर करने में लगे हुए। मान लो यहां पर कहते हैं सी अगर 5 है तो डी 12 है। समझना मेरी बात को, मैं क्या समझाना चाह रहा हूं अच्छे से। अगर, अगर सी 5 है तो डी 12 है, तो अगर हम वही बच्चों वाला तरीका लगाने लग जाए तो आप देखो कैलकुलेशन कैसे होगी। ये, ये दिमाग खराब हो जाएगा नहीं हो जाएगा बताओ, आप बताओ। ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे करेंगे तो भाई कौन सी कोडिंग करवा ली है, इतना लंबा लिखवा दिया। बात को समझ रहे हो? अगर डी भी आ जाएगा तो कितना लंबा हो जाएगा। मैंने कहा सी अगर 5 है तो डी 12 है, कितना लंबा हो गया है। तो अब इसे बिल्कुल बेसिक से करते, क्या जरूरत है इस सबको लिखने की बच्चों की तरह। रेड वाला हटाओ, देखो क्या करना है, इसको भी हटाते हैं अभी तो। देखिए बिल्कुल आराम से चलो, यहां पर 9 है, यहां पर 12 है, एलसीएम कितना होता है 36, तो ऊपर 36 बनाना तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे 4 से, तो इसको भी 4 से करेंगे तो 8 4 जा 32, ठीक है। यहां पर 36 बनाना है क्योंकि ये 36 बना ले तो 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे भी 3 से, कितना हो गया 36 69। बताओ कोई दिक्कत? हाँ या ना बताइए। आपको ये वाला मेथड सही लग रहा है, लॉजिकल भी लग रहा है आई थिंक, और दूसरा वाला तरीका अच्छा लगा, कौन सा जो लगे आप वैसे करें। आप अब ग्रेजुएट हो चुके हैं, लगभग कुछ होंगे जो ग्रेजुएशन कर रहे होंगे, तो आप सोच विचार करने लायक हैं, आपको चुनना है, ठीक है, कि मुझे कैसे बेहतर लग रहा है। बात क्लियर है? हमने क्या किया, बस कुछ नहीं है, इस तरीके से आप आगे की तरफ बढ़ो। क्या हमने किताबें नहीं पढ़ी ट्रिक वाली? हम कौन नहीं चाहता कि कम मेहनत से सिलेक्शन हो जाए? क्या हमें कोई ज्यादा ही कोई कीड़ा काट रहा था कि नहीं भाई ढंग से चीजों को समझना है? हमने भी कोशिश करी कुछ इस तरीके से, ऐसे कई किताबों में देखा होगा, लेकिन वो पल्ले ही नहीं पड़ा ढंग से कि ये भी रटेंगे तो कैसे काम चलेगा। असली दिमाग तो सवाल को समझने में लगाएंगे, यहां भी थोड़ी इतना फालतू की चीजें करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए आज की क्लास का सेकंड लास्ट सवाल है, फिर लास्ट सवाल करेंगे, फिर जिनको बातचीत करनी है वो बातचीत कर लेंगे दो चार मिनट, फिर अपन चलेंगे, ठीक है। निकी इंग्लिश के लिए आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, मैंने बता रखा है। चलिए Rohit one three six, one three six, one three six, one three six, चार का आ चुका है, पांच। सभी से एक बार रिक्वेस्ट है कि एक स्टूडेंट एक ही बार आंसर दें। चलिए वन थ्री सिक्स आ गया। इतने टाइम में सभी को कोशिश करने की जरूरत है, इतने देर में सभी को कोशिश करना है करने की। क्या कह रहा है एक्स, अब देखो तुरंत समझो, एक्स वाई जेड हमने लिखा, आप इसको देखो बस, अगर एक्स, अब देखो ये थ्री यहां पर आ जाएगा, तो अगर एक्स वन है तो वाई कितना थ्री, अगर एक्स वन है तो वाई थ्री है। बात समझ में आ गई। अब ऐसे लिखने की तो जरूरत नहीं है कि x बराबर में y बाई थ्री, इस थ्री को यहां पर लेके आए तो x one है y three है, ये दिमाग में ये चीज करेंगे आगे से, ये अभी भी कर रहे होंगे कहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगर y जो है वन है तो z कितना हो जाएगा टू, खत्म। वन, इसको थ्री बना लेते हैं, सिक्स। आगे बढ़ते हैं, इसमें भी कोई गलती करेगा, सुभाष गुप्ता पकड़े गए है ना, और कोई पकड़ा गया क्या ना, और एक रविता है, उन्हीं का नाम लें जो गलत बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लास्ट सवाल आज की क्लास का। निक्की, मैंने आपको क्या कहा कि आपको इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग, जीएस मेरे सजेशंस चाहिए तो आप बस लिखो स्ट्रेटजी फॉर सब्जेक्ट का नाम बाई अवधेश दीक्षित या Dixit Sir, कुछ भी लिख लीजिए, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर, लास्ट सवाल पर आते हैं। ये पहला आंसर बताएंगे, पहले पहला आंसर बता दो, इसका आंसर बताओ कितना आ रहा है। इंपॉर्टेंट मार्क कर सकते हैं इस पर ना। कईयों को लग रहा होगा इसको, इसको फटाफट कैसे आंसर देंगे, इसका तो पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। चलिए दस इक्कीस है ना, अभी दिव्यांश बताता हूँ बताता हूँ, देखो आ जाओ। तो सबसे पहले देखो उसने ए डी का हमसे ratio पूछा, किसका, ए और डी का। अब एक बात को समझना, यहाँ पर हमें ए बी का ratio दिया है, फिर बी सी का दिया है और फिर सी और डी का ratio दिया है। तो हम जो ये पहला वाला सवाल है ना, ए और डी का ratio बताओ, उसके लिए हम ए और डी का ratio भी देख सकते हैं ये पूरा निकालने के बाद। लेकिन एक बात को समझिएगा कि पूरा निकालने की आवश्यकता नहीं है, पूरा निकालने की आवश्यकता नहीं है। देखिए कैसे, अगर आप ए बाई बी को मल्टीप्लाई करेंगे बी बाई सी से और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे सी बाई डी से, ये सवाल छोटे छोटे पूछे गए हैं, तो बी से बी कट जाएगा, सी से सी कट जाएगा, यानी कि हमारे पास ए बाई डी आ जाता है। तो ये बात ध्यान रखना कि ए बाई डी निकालना बहुत आसान है। सीधे क्या करना है, थ्री बाई फोर इंटू में फाइव बाई सेवन इंटू में eight by nine, this is the answer. Three से गया ये थ्री टाइम्स, फोर से गया ये टू टाइम्स, फाइव टू जा टेन, टेन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी वन, तो दस अनुपात इक्कीस आंसर आ गया, दस अनुपात इक्कीस आंसर आ गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। लास्ट ए बी सी डी का बता दो, ए बी सी डी का बता दो। अभी ये याद रखना कि ये आंसर आया था टेन ratio ट्वेंटी वन, फटाफट निकाला जा सकता है। अब ए बी सी डी का ratio बताइए। विवेक अभी रिपीट करता हूं, फिर से करता हूं, रुक जाओ। दिव्यांश मैंने आपका कमेंट देख लिया, अभी रिप्लाई करता हूं, बस ये लास्ट सवाल पढ़ लें, ठीक है। देखिए रजनीश, एक बात को देखो, जितना कट सकता है उतना काटना है, अदरवाइज वो ऑप्शन आपको नहीं मिलेगा। आप अभी भी वही बच्चों वाला तरीका करो, उसको थोड़ा सा करेक्ट करेंगे। चलो अंधभक्त को भेजा जाए, बहुत मैंने सोचा शांत हो जाएंगे। चलिए ए बी सी डी फटाफट से लिखा। जब आराम से देखो, ए तीन है तो बी चार है, जब बी पांच है तो सी सात है, जब सी आठ है तो सी, जब सी आठ है तो डी नौ है। आराम से चलते हैं, हमें मूव किस तरफ करना है, इस तरफ, इस तरफ आराम से चलते चलेंगे। देखिए हाँ बिल्कुल अखिलेश रिपीट कर रहा हूं, ए तीन बी चार बी पांच सी सात सी आठ डी नौ, ए बी सी डी का ratio बताना है। आराम से देखो, ये चार है ये पांच है, दोनों को सेम करना है तो ऊपर किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव से। फाइव से मल्टीप्लाई किया तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब यहां पर ट्वेंटी फिक्स हो गया, समझिएगा यहां पर ट्वेंटी फिक्स हो गया। अब जब ट्वेंटी यहां पर फिक्स हो गया तो फोर से नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर फाइव जा ट्वेंटी, जब इसे फोर से मल्टीप्लाई किया तो इसे भी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया ट्वेंटी एट। कहां तक आ गए हम, ट्वेंटी एट तक। अब एक बात समझो, ये वाली चीज हमने ट्वेंटी एट फिक्स कर दी, सी की वैल्यू हम ट्वेंटी एट एकदम फिक्स कर चुके हैं, अब उसको हिलाना नहीं है।
अब एक बात समझो, मैं इस एट को आराम से कोई कमेंट मत करना, समझो आराम से कि यार अब मैं इस एट को ट्वेंटी एट बनाना चाहता हूं। मैं क्या करना चाहता हूं, मैं इस एट को ट्वेंटी एट बनाना चाहता हूं। तो बताओ कैसे बनाएंगे? तो देखो जो चीज आपको लानी है, देखो हमें क्या करना, मैं इधर पे समझाता हूं, या चलो यहीं समझो। मैं यहां पर क्या चाहता हूं कि यहां पर ट्वेंटी एट आ जाए, तो ट्वेंटी एट आ गया, लेकिन ट्वेंटी एट आ गया, अभी तो एट भी तो है, तो एट से डिवाइड कर दो। ज्यादा सोचो मत, ट्वेंटी एट लाना है मल्टीप्लाई कर दो, हटाना एट है तो डिवाइड कर दो, खत्म। तो अब देखो यानी कि हमें यहां भी ट्वेंटी एट बाई एट से मल्टीप्लाई करना पड़े। ये तो ट्वेंटी एट बन गया, पहले ही बन गया। तो ये 28 बनाने के लिए, इसे 28 बनाने के लिए जिससे मल्टीप्लाई किया है उसी सेम चीज से उसे भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। चार से गया है ये दो बार, चार से गया ये सात बार, नाइन सेवन या sixty three divided by two, divided by two. यानी ए अगर पंद्रह है तो बी बीस है, सी अट्ठाईस है और डी कितना है sixty three divided by. Okay Ravi, देखो बार बार कमेंट ना करो, समझ गए समझ गए, ठीक है समझ गए। अब एक बात समझ में आ रही है कि यार नीचे यहां पर टू बैठा है तो क्या अच्छा लग रहा है, गंदगी लग रही है ना, तो सबको क्या करोगे, टू से मल्टीप्लाई करोगे। सबको क्या करोगे, टू से मल्टीप्लाई करोगे। अगर सबको टू से मल्टीप्लाई करोगे तो सफाई हो गई, आंसर आ गया कितना, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी सिक्स और सिक्सटी थ्री। बताइए क्लियर है सबको, क्लियर है सबको? अखिलेश फिर से रिपीट कर देता हूं, देखो समझो आराम से हमें करना क्या है। सी देखो अब ऐसा नहीं होता है, देखो कोई भी आइंस्टीन नहीं है, कोई भी आर्यभट्ट नहीं है कि बस अगर पहली बार पढ़ रहे हैं क्लास में पढ़ा और खत्म हो गया। क्लास के बाद भी आपको थोड़ा समय देना है। देखिए जिनने भी पढ़ना था अपनी अभी क्लास होती है खत्म, हम मिलेंगे फ्राइडे को सिक्स पी एम पर। सभी स्टूडेंट टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि अगर बाई चांस मैं कभी सिक्स पी एम पे क्लास नहीं भी लेता हूं तो आपको बस देखना यार, मेरे को अगर क्लास लेनी होगी मैं फाइव, फाइव पी एम तक, पांच बजे तक आपको अपडेट दे दूंगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, कल शाम को छह बजे, कल शाम को, और ये तो बताना भूल ही गया मैं, कल शाम को छह बजे, कल थर्सडे ही है, कल शाम को छह बजे एक सवाल, सिर्फ एक सवाल पूछा जाएगा। जो भी स्टूडेंट पहले बताएगा, जो कह रहे थे ना कि यार ये मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ, यूट्यूब से भी अर्निंग हो रही है, एक बार देख लो, एक लाख व्यूज पर मैक्सिमम दो हजार रुपए मिलते हैं, एक लाख व्यूज पर। थोड़ा सर्च किया करो, कोई भी कुछ भी बोले उसे मत सुना करो, ठीक है। तो मैं चाहता हूं कि कुछ जो पार्ट है उसका फिफ्टी परसेंट से ज्यादा वाला पार्ट मैं आपको दूं, केवल और केवल एक घंटे दो घंटे बैठना भी नहीं है। परसेंटेज चैप्टर का ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूं, कल परसेंटेज चैप्टर का सिर्फ एक सवाल पूछा जाएगा, उसका आंसर भी भले डिस्कस नहीं करें क्योंकि एक बारी जिसने फर्स्ट बता दिया वो फटाफट ये करे अब क्लास को खत्म करो। केवल और केवल मैक्सिमम पांच से दस मिनट का सेशन होगा, लास्ट है दस मिनट, दस मिनट से ऊपर खींचेंगे नहीं, दस मिनट का सेशन होगा। सिर्फ स्टार्टिंग में थोड़ा सा रूल वगैरह बता के सवाल पूछेंगे, जिसने आंसर पहले दिया उससे फोन नंबर ले लिया जाएगा और उसको जो भी है रिवार्ड जो है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का पे कर दिया। यार ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए है, समझ पाए बढ़िया, नहीं समझे मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे जो करना है मैं वो करूंगा ही। ये सिर्फ और सिर्फ इसीलिए है कि हाँ भाई कुछ भी जो भी एक स्टूडेंट अच्छा पढ़ रहा है वो पांच दस मिनट में कुछ एक अच्छी अमाउंट को अर्न कर सके, बस इसीलिए। किसी को गलत लगता है गलत समझो, सही लगता है सही समझो, बहुत सोच लिया, हम अपने पार्ट पर सही है, बस इतना ही चाहिए। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं इस सवाल पर, बाकी खत्म, बाकी फिर आज की क्लास खत्म हो गई है। जिनको अच्छा लगे फिर इसमें भी गलतियां निकलेंगी, इसमें भी कई कहेंगे नहीं सर इससे अच्छा आप कोर्स दे देते, ये दे देते, ज्यादा नहीं सोचना है। जिसको अच्छा लगता है दे कैन ट्राई, हार जीत चलेगी, बट मैं चाहता हूं कि आपकी एकदम दिल जो है ना आपका ऐसे धक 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 करे। मैं ये चाहता हूं कि आपको वो नर्वसनेस फील हो जो जो आपका एग्जाम देते वक्त होएगी। देखना कल देखना ना, जब एकदम सवाल आएगा हाथ एकदम दिमाग एकदम ब्लैंक आउट होगा, मैं वो चीज फील करवाना चाहता हूं। ठीक है, सवाल का लेवल बहुत मुश्किल नहीं होगा, परसेंटेज में से ही होगा जो हमने पढ़ा है उसी में से किसी टाइप पर होगा, कुछ ना कुछ होगा, सोचना पड़ेगा। बहुत एकदम लल्लू नहीं होगा, बहुत एकदम जहर नहीं होगा, बहुत मुश्किल नहीं होगा, नॉर्मल होगा बिल्कुल। ठीक है, चलिए अभी बात कर लेते हैं। ठीक है, किसी एक स्टूडेंट को समझना था फटाफट से समझ लो, क्लास को एंड करते हैं, टाइम बढ़ते जा रहा है। ठीक है, नहीं कई कई कमेंट कर रहे थे सर ये सही नहीं है वो सही नहीं, मैंने कहा भाई देखो आपको सही लगता है तो ठीक है, अब सबको मैं कैसे प्रसन्न करूं। चलिए देखिए हमें शुरू करना है इस तरफ। सबसे पहले हमने बी को सेम करना है, तो यानी फाइव और फोर का एलसीएम ट्वेंटी, तो ऊपर क्या करते हैं फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया ये। अब इसको ट्वेंटी बनाना ही बनाना है, जब हमने यहाँ पर ट्वेंटी लिख दिया तो इसको ट्वेंटी बनाना ही, क्या कैसे बनेगा, फोर से मल्टीप्लाई करो, तो फोर से अगर इसको मल्टीप्लाई किया, ये भी फोर से मल्टीप्लाई ट्वेंटी एट आ गया। अब ये तो ट्वेंटी एट बना दिया, ये भी ट्वेंटी एट ही बनेगा, इसको ट्वेंटी एट बनाना पड़ेगा। अब इनका एलसीएम नहीं लेंगे, अब इसको ट्वेंटी एट बनाएंगे ही बनाएंगे। और जब इसको ट्वेंटी एट बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, ट्वेंटी एट बाई एट से। अगर एक तरफ ट्वेंटी एट बाई एट से मल्टीप्लाई करोगे तो इसको कैसे छोड़ दोगे, इसको भी करोगे, चार से गया सात बार, चार से गया दो बार, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री डिवाइडेड बाई टू, सबको अब टू से मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि वो नीचे हमें गंदगी अच्छी नहीं लग रही। बात सही है, वो हमें अच्छी नहीं लग रही। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ जो है।